जय हिंद, मैं मानिक नायक आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूं। आज हम लोग आज हम लोग SSC GD का सेट नंबर ग्यारह को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और इस ईयर जो एग्जाम हुआ था टोटल 69 शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, जिसका ग्यारहवें नंबर का शिफ्ट हम लोग करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। माया my country my life, my country my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपके एल के अडवाणी हो जाएंगे। My country my life के पुस्तक के लेखक है आपके एल के अडवाणी, लाल कृष्ण आडवाणी हो जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति केल पोलुड त्यौहार मनाती है? केल पोलुड जो है त्यौहार मनाती है कोडव जनजाति। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति केल पोलुड त्यौहार मनाती है? तो आपका कोडव जनजाति मनाती है। नेक्स्ट है, चोल शिलालेखों में विद्यापीठों के लिए उपहार में दी गई भूमि का उल्लेख किस नाम से किया गया है? तो आपका साल भोग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चोल शिलालेखों में विद्यापीठों के लिए उपहार में दी गई भूमि का उल्लेख किस नाम से किया गया है? तो साल भोग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, तिराप और नोआ नदियों किस भारतीय राज्य में बहती है? तो ये बहती है आपकी अरुणाचल प्रदेश में। तिराप और नोआ नदियां किस भारतीय राज्य में बहती है? तो अरुणाचल प्रदेश में बहती है। तिराप और नोआ नदी अरुणाचल प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य मतलब सत्य है? तो भारत का संविधान अंग्रेजी और हिंदी में लिखा हाथों से लिखा गया है। तो ये आपका सही है कि भारत का संविधान जो है अंग्रेजी और हिंदी हमें हाथों से लिखा गया है। कौन सा सत्य है पूछा है तो पहला नंबर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा द्विवार्षिक भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार क्षेत्रवार मध्य प्रदेश में दस में देश का सबसे बड़ा वन आच्छादन है। तो देश में सबसे बड़ा वन आच्छादन आच्छादन जो है किस स्टेट का है? तो मध्य प्रदेश का है। नेक्स्ट है, नवंबर 2020 तक की स्थिति के अनुसार राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो ये थॉमस बाक हो जाएंगे करेक्ट आंसर, थॉमस बाक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा हिल स्टेशन पर्वतीय पर्यटन स्थल मध्य हिमालय में स्थित है? तो ये आपका दार्जिलिंग हो जाएगा, मध्य हिमालय में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा हिल स्टेशन मध्य हिमालय में है? तो दार्जिलिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ इक्यावन में निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने पहले एशियाई खेलों की मेजबानी की थी? तो ये हो जाएगा भारत। उन्नीस सौ इक्यावन में निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने पहले एशियाई खेलों की मेजबानी की थी? तो भारत, नई दिल्ली हो जाएगा इसका correct answer. Obama the call of history नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो पीटर बेकर हो जाएंगे। पीटर बेकर जो है ये इसके बुक के लेखक हैं। Obama the call of history book के लेखक हैं पीटर बेकर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 9 सितंबर 2020 को आयोजित प्रथम इंडो पैसिफिक त्रिपक्षीय वार्ता भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई थी। 9 सितंबर 2020 को आयोजित प्रथम इंडो पैसिफिक इंडो पैसिफिक त्रिपक्षीय वार्ता जो है भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था।
कलहन एक लेखक थे जिन्होंने कश्मीर के राजाओं के बारे में एक संस्कृति संस्कृति, संस्कृत कविता लिखी थी। तो कलहन जो है, कलहन के एक लेखक थे जिन्होंने कश्मीर के राजाओं के बारे में एक संस्कृत कविता लिखी थी और उन्होंने एक बुक का नाम लिखा था राज तरंगनी। ठीक है, राज तरंगनी में कितने तरंग हैं? तो आठ तरंग होते हैं, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नवंबर 2021 में वर्चुअल रूप से आयोजित हुए पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी सऊदी अरब ने किया था। तो पंद्रहवां जो था सऊदी अरब किया था और 2023 का जो करेगा कौन, वो है भारत, भारत करेगा और 2022 का इंडोनेशिया। निम्नलिखित में से क्या किसी बीज का बीजावरण बनाता है? तो यह आपका अध्यावरण हो जाएगा, यानी इंटेग्यूमेंट हो जाएगा। टफ क्वेश्चन है, डीप में पूछा गया। निम्नलिखित में से क्या किसी बीज का बीजावरण बनाता है? तो सीड कोट बनाता है, तो आपका इंटीग्यूमेंट हो जाएगा, तो अध्यावरण हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन करा है, भूकंप को पहचानने और उन्हें रिकॉर्ड करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग होता है? तो ये होता है आपका सिस्मोग्राफ का होता है। भूकंप को पहचानने और उन्हें रिकॉर्ड करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का यूज करते हैं हम लोग? तो सिस्मोग्राफ का यूज होता है। नेक्स्ट है, डिएगो माराडोना का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से था? तो आपका फुटबॉल से है। डिएगो माराडोना किससे संबंधित है? तो फुटबॉल खेल से है। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति का वजन जमीन पर 60 केजी है, एक सामान्य त्वरण के साथ लंबवत ऊपर की ओर गतिमान एक लिफ्ट में जब उसका वजन मापा जाता है तो उस व्यक्ति का वजन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ये हो जाएगा आपका 60 केजी से ज़्यादा मापा जाएगा अगर ऊपर की तरफ जाती है तब। निम्नलिखित में से कौन सा उपवेद ऋग्वेद से संबंधित है? तो यह आपका आयुर्वेद है। तो कौन सा उपवेद जो है आपका ऋग्वेद से संबंधित है? तो आयुर्वेद इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, दो या इससे अधिक समाजों की तुलना के लिए निम्नलिखित में से आय के किस मानक का उपयोग नहीं हो सकता है? तो ये आपका रोजगार का नहीं हो सकता है। दो या इससे अधिक समाजों की तुलना के लिए निम्नलिखित में से आय के किस मानक का उपयोग नहीं हो सकता है? तो रोजगार का मानक नहीं हो सकता है। बाकी आय का समान वितरण होगा, क्रय शक्ति समानता होगा और प्रति व्यक्ति आय हो सकता है। मार्को पोलो बारह सौ बानवे से बारह सौ चौरानवे के मध्य वेनिस से भारत आया था। कहाँ से भारत आए थे? तो वेनिस से भारत आए थे। मार्को पोलो उन बारह सौ बानवे से बारह सौ चौरानवे के मध्य वेनिस से भारत आया था मार्को पोलो। नेक्स्ट है, शहरी क्षेत्रों के लिए स्थानीय सरकारी निकायों को किस नाम से जाना जाता है? तो यह है आपका नगर पालिका। शहरी क्षेत्रों के लिए स्थानीय सरकारी निकायों को किस नाम से जानते हैं? तो नगर पालिका के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, 2020 में विजयनगर निम्नलिखित में से किस राज्य का इकतीसवां जिला बना है? तो ये आपका कर्नाटक राज्य का। 2020 में विजयनगर निम्नलिखित में से किस राज्य का इकतीसवां जिला बना है? कर्नाटक राज्य का इकतीसवां जिला बना है। नेक्स्ट है, भारत के आर्थिक सर्वेक्षण को भारत में पहली बार केंद्रीय बजट के एक भाग के रूप में किस वर्ष पेश किया गया था? तो 1950 से उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में पेश किया गया था। भारत के आर्थिक सर्वेक्षण को भारत में पहली बार केंद्रीय बजट के एक भाग को किस रूप में, मतलब कि भाग के रूप में किस वर्ष में पेश किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में पेश किया गया था। नेक्स्ट है, कश्मीर के पुरुष और महिलाओं द्वारा पहनी जाने वाली पारंपरिक पोशाक निम्नलिखित में से कौन सी है? तो आपका फेरन हो जाएगा। कश्मीर के पुरुषों और महिलाओं द्वारा पहनी जाने वाली पारंपरिक पोशाक निम्नलिखित में से कौन सी है? तो फेरन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। North East Small Finance Bank का कॉर्पोरेट कार्य कार्यालय निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? तो आपका गुवाहाटी में हो जाएगा। North East Small Finance Bank का कॉर्पोरेट कार्यालय कहाँ पे है? तो आपका गुवाहाटी आसाम में हो जाएगा। तो ये हमारा सेट नंबर ग्यारह जो है आपका कंप्लीट होता है SSC GD का। मिलते हैं सेट नंबर बारह के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।